दोस्तों नमस्कार स्वागत है। आप सभी का हमारे चैनल हिंदी पौरानिक कथाए में दोस्तों दीपाबली की आप सभी को धेर सारी शुब कामनाई माता लक्षमी की कृपा आप पर और आपके पूरे परिवार पर हमेशा बनी रहें माता रानी की क्रिपा से आपके जीवन अगर दिवाली में आपको कहीं पर उल्लू दिखाई देता है या रात को उल्लू की आवाज सुनाई देती है या आपके घर पर उल्लू आकर बैठता है तो इससे हमें शुब और अशुब संकेत मिल सकते हैं शास्त्रों में उल्लू को मा लक्ष्मी का वाहन माना गया है इसलिए दिवाली में इसके दिखाई देने पर हमें निश्चित ही महत्वपूर्ण संकेत मिलते हैं जिसे कभी दूर लक्ष नहीं करना चाहिए इसके साथ ही दोस्तों शास्त्रों के अनुसार दिपावली पर घर पर कुछ पशु पक्षियों का आना बहुत ही शुब होता है इन पक्षियों के आगमन से हमें यह संकेत मिलते हैं कि घर पर मा लक्ष्मी का आगमन हुआ है इन में से कुछ पक्षी मा लक्ष्मी के वाहन के रूप में जाने जाते हैं तो कुछ पक्षी बहुत ही शुब संकेत देने वाले माने गए हैं यदि आपके घर पर यह पक्षी आते हैं तो उन्हें भूल से भी दूर लक्षना करें इन पक्षियों के घर पर आने पर आपको शुब संकेट मिलते ही हैं साथ ही आपको कुछ उपाय करने चाहिए ताकि आपको धन की प्राप्ति हो और मा लक्षमी का आशिर्वात प्राप् दोस्तों दीपावली शब्द की उत्पत्ती संस्कृत के दो शब्दों से हुई है दीप अर्थात दिया और आवले अर्थात श्रिंखला दीपावली का अर्थ होता है दीपों की श्रंखला माना जाता है कि दीपावली के दिन अयोध्या के राजा भगवान श्री राम अपने 14 वर्ष के वनवास के पश्चात। के समय में हमें प्रकृती में कई महत्वपूर्ण बदलाव देखने को मिलते हैं। हमें उसके शुब्फल प्राप्त नहीं होते हैं। दोस्तों हर दिन आपके घर पर पशुपक्षी आते होंगे और आप इसे साधारन सी घटना समझ कर दूर लक्षे करते होंगे। लेकिन दोस्तों शास्त्रों के अनुसार दिवाली के समय पर अगर घर पर कुछ विशेश पशुपक्षी आते हैं तो वे विशिष्ट प्रकार का संकेट देने के लिए आते हैं। पशुपक्षियों को सकारात्मक और नकारात्मक उर्जा का एहसास होता है और वे हमेशा ही सकारात्मक उर्जा की तरफ आकर्शित होते हैं। अगर किसी स्थान पर कुछ सकारात्मक या अच्छा होने वाला होता है, या खुशिया आने वाली होती है, तो यह पशु पक्षी उस स्थान पर अपने आप ही जमा हो जाते हैं, आज हम देखेंगे कि कुछ विशेश पक्षियों के द्वारा हमें कौन से संकेत प्राप्त होत है, आए जान लेते हैं, दिवाली पर विविध। पक्षियों के घर पर आने से कौन से संकेत मिलते हैं, साथ ही हम बात करेंगे एक ऐसे खास पक्षी के बारे में जिसका दिवाली में घर पर आना बहुत ही शुभ माना गया है, वह पक्षी साक्षाक मा लक्षमी का वाहन ही अगर यह पक्षी दिवाली में आपके घर पर आकर तीन संकेत देता है, तो समझ जाए कि आपके दुखों का अंत होने वाला है, आपका अच्छा समय शुरू होने जा रहा है, आपके जीवन में धर्म से जुड़ी जितनी भी समस्याएं हैं, वह सभी समाप्त होंगी, तो चल नहीं होता है, वे की करकश आवाज भी किसी को अच्छी नहीं लगती है, लेकिन कौवे भी भविश्य का हाल बताते हैं, और शुब या अशुब घटनाओं की जानकारी देते हैं, यदी दिवाली में बहुत सारे कौवे एक जगह इकठा होकर जोर जोर से चिलाते हैं, तो पानी से भरे पात्र पर बैठा दिखाई दे, तो यह शुब संकेत होता है, और किसी अच्छी घटना का संकेत होता है। इसे शुब संकेत समझना चाहिए दिवाली में मोर के घर पर आने से उस घर का विकास होता है। उस घर के शत्रों का नाश होता है, और घर में रहने वाले सदस्यों में प्रेम और विश्वास बढ़ता है, यदी दिवाली में आपको सपने में अथवा वास्तविट्ता में दर्शन हो जाएं, तो आपके लिए यह बहुत ही शुब संकेत है, आपको किसी बड़े कार्य में सफलता मिल सकती है. तीसरा पक्षी है चिडिया दीपावली में घर पर चिडिया का आना सुख समर्धी का सूचक है जिस घर में चिडिया अपना घोसला बना लेती है उस घर में हमेशा आनंद और खुशाली रहती है घर का वातावर्ण सुखद रहता है यदि चिडिया ने आपके शरीर पर खासकर सिर्पर बीट कर दिया तो यह बिल्कुल भी अशुब नहीं होता है यह तो किसी शुब समाचार का संकेत होता है आपको जल्दी ही कोई शुब समाचार मिलने वाला है घर में भी यदि कहीं भी चिडिया पीट कर देती है तो यह भी बहुत अच्छा संकेत होता है चिडिया बहुत ही सीधी साधी और दरपोक पक्षी होती है वह जल्दी किसी के करीब नहीं जाती है लेकिन यदि चिडिया आपके आसपास या आपके घर में बिना किसी दर के आन पालकनी में आकर चहचाने लगे, तो समझिए कि आपके घर में कोई बहुत बड़ा शुब प्रसंग होने वाला है, कोई खास समाचार मिलने वाला है, किसी विशेश कार्य में सफलता मिलने वाली है, चौथा पक्षी है, कबूतर शास्त्रों में कबूतर पक्षी का उलेख मिलता है, इसे प्रेम संबंधों से जोड़ कर देखा गया है, कुछ लोग कबूतर को अशुब मानते हैं, क्योंकि कबूतर गंदगी बहुत ज्यादा फैलाते हैं, लेकिन दोस्तों दीवाली में कबू दराता है, तो इसे शुब ही. बचना चाहिए यह संकेत देता है, कि घर में किसी का विवाह होने वाला है, अथवा लंबे समय से अगर किसी के विवाह में देरी हो रही है, तो उस व्यक्ति का विवाह होने की पूरी संभावना है, पांचवा पक्षी है, चमगादर चमगा के तौर पर देखते हैं। अशुब माना जाता है। कुल्लू के मुह से निकलने वाली ध्वनी रात के शांत वातावन को। भावना बनाती है। कुल्लू की आखे बड़ी और बेहत दरावनी और इंसानों की तरह सामने की ओर होती है। काम भी बड़े होते हैं। चहरा बादाम के आकार का होता है। कुल्लू अपनी गरगन और आखो को चारों और घुमा सकता है। भयानक दिखने वाले इस पक्षी की आवाज भी बहुत भयानक होती है। यह हमेशा रात में ही चिलाते हैं और अपना शिकार करते हैं। इसलिए इनके भयानक रूप के कारण पुराने लोग इसे अशुभ मानते हैं। लेकिन दोस्तों पुरानों में वर्नित कथा के अनुसार लक्षमी जी जब स्वर्ग से धर्ती पर आ रही थी तो उन्हें सबसे पहले प्राणियों में उल्लू ही दिखा था। क्योंकि वह रात का समय था तो प्राणियों में उल्लू ही ऐसा था जो जाग रहा था इसलिए उन्होंने उसी को अपना बाहन बना लिया इसलिए दिपावली के समय उल्लू का दिखना या उसकी आवास सुनाई देना अत्यंत शुभ माना जाता है। अगर दिपावली के समय आपके घर पर उल्लू आकर बैठता है तो समझ लेना चाहिए कि साक्षात्मा लक्ष्मी आपके घर पर आई है अगर आपको दिपावली में उल्लू की आवास भी सुनाई दे तो यहाँ आपको बहुत बड़ा धन लाभ होने का संकेत है। आपको निकट भविश्य में कहीं से बहुत सारा धन प्राप्थ हो सकता है। अगर दिपावली में किसी नीम के पेड़ पर उल्लू बैठा हुआ दिखाई दे तो यह रोग बीमारी के समाप्थ होने का संकेत है। तो उल्लू अगर किसी व्यक्ति को छू लेता है तो वह र पूजा करने का रिवाज है। कई जगहों पर माना जाता है कि यदि किसी भी गर्भवती महिला को उल्लू दिख जाता है तो यह शुब संकेत है और यदि उसे उल्लू छुले तो उसकी होने वाली संतान सौभाग्यशाली होती है। इसी प्रकार उल्लू यदि किसी रोगी को छुकर चला जाता है तो उसका गंभी रोग भी ठीक हो जाता है। यदि कुछ आवश्यक कार्य जैसे नौकरी परीक्षा आदी के लिए जा रही हैं और उल्लू दिख जाए तो यह भी शुब माना जाता है। यह अत्यंत शुब होता है। तो इसे शुब माना जाता है। कहते हैं कि दिवाली के अलावा अन्य दिनों में उल्लू जिस घर पर बैठ जाता है वह घर भी जल्दी ही बैठ जाता है। कि दिवाली के अलावा जाता है। साथ ही वहाँ पर धन हानिया मृत्यू का भी अंदेशा रहता है। वैसे देखा जाएं तो शुब और अशुब की बहस में उल्जा यह पक्षी बहुत शान्त होता है। किसानों के लिए तो यह वर्दान ही होता है। यह चुहों और इसी तरह के जानवरों का शिकार करता है जो फसलों को नुकसान पहुचाते हैं परन्तु अब यह। भी संख्या में कम होते जा रहे हैं। तंत्र साधना में और विशेशकर दीवाली के अफसर पर लक्ष्मी जी को प्रसंद करने के लिए बड़ी संख्या में इनकी बली दी जाती है, इसके नाखून बाल और पंखों को तांत्रिक क्रियाओं में उप्योग किया जाता है, परन्तु ऐसा करने वाले यह नहीं समझ शास्त्रों में इन खास पक्षियों के बारे में बताया गया है, या आपके भी घर पर ऐसे पक्षी आते हैं, उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी विडियो को लाइक जरूर करें धन्यवाद